एक बूढ़ी अम्मा आई, आके मुझे धीरे से कान में बोलती है, बेटा अयोध्या के बारे में सुना है? मैंने कहा अयोध्या जानता हूं। एक बूढ़ी अम्मा आई, आके मुझे धीरे से कान में बोलती है, बेटा अयोध्या के बारे में सुना है? मैंने कहा अयोध्या जानता हूं अम्मा, वही अयोध्या ना जहां पे श्री रामचंद्र जी का जन्म हुआ था। बोली हाँ वही अयोध्या। बोली बेटा गए हो वहां पे? मैंने कहा गया हूं, बहुत सुकून मिलता है, राम जन्मभूमि पे जाके बहुत सुकून मिलता है। बोली बेटा मैं बहुत गरीब हूं, Gujrat के एक कोने में एक गांव में रहती हूं, मेरा बड़ा मन है अयोध्या जाने का। मैंने कहा अम्मा आपको अयोध्या जरूर भेजेंगे, एसी ट्रेन से भेजेंगे, एसी होटल में ठहराएंगे, Gujrat के एक एक बुजुर्ग और एक एक माता को हम अयोध्या जी रामचंद्र जी के दर्शन कराएंगे। एक ही विनती है मां। मैंने कहा मां भगवान से प्रार्थना करो कि Gujrat में आम आदमी पार्टी की ईमानदार सरकार बने। मैंने उनको बताया दिल्ली के अंदर हमारी एक योजना है, मुख्यमंत्री तीर्थ यात्रा योजना। उस योजना में हम दिल्ली के बुजुर्गों को मुफ्त में तीर्थ यात्रा कराते हैं। हमारे बूढ़े माता पिता, बूढ़ी मां, बूढ़े बुजुर्ग, उनको हम एसी ट्रेन में लेके जाते हैं, एसी होटल में ठहराते हैं, आना जाना खाना पीना सब मुफ्त। हरिद्वार, ऋषिकेश, अयोध्या जी, शिरडी बाबा, पुरी जी, रामेश्वरम, मथुरा, वृंदावन, इस तरह से 12 स्थान हैं अयोध्या जी, उन स्थानों पे हम तीर्थ यात्रा लेके जाते हैं। पिछले 3 साल में मैंने 50,000 बुजुर्गों को तीर्थ यात्रा कराई, 50,000 बुजुर्गों। तो मैंने अम्मा को बोला, मां आपसे एक ही प्रार्थना है, ऊपर वाले से प्रार्थना करो कि Gujrat में भी आम आदमी पार्टी की सरकार बने तो Gujrat के एक एक बुजुर्ग को और एक एक माता को हम तीर्थ यात्रा कराएंगे, अयोध्या जी के दर्शन कराएंगे। यहां पे Gujrat में 27 साल से भाजपा की सरकार है, आप में से किसी को अयोध्या जी के दर्शन कराए भाजपा वालों ने? एक को भी कराए? किसी को भी नहीं कराए। 27 साल में उन्होंने एक भी व्यक्ति को दर्शन नहीं कराए, तीर्थ यात्रा नहीं कराई। हमने तीन साल में पचास हजार लोगों को मुफ्त में तीर्थ यात्रा कराई।